सो हे गाइस, कैसे हो आप सब? स्वागत है आप सभी की एक और ब्रांड न्यू MIUI के top three exclusive beyond imagination theme के वीडियो सीरीज के ऊपर। एंड इस वीडियो में मैं आप सबको बताऊंगा MIUI device के लिए ऐसे top three perfect beyond imagination theme जिसे आप अपने MIUI device में अप्लाई करके आप अपने MIUI device में new electrifying super cool fingerprint animation से लेकर new exclusive custom AOD based RGB lock screen को आप इनेबल कर सकते हो, जिसमें आपको अनलिमिटेड कस्टमाइजेशन देखने को मिल जाएगा। ट्रस्ट मी गाइस। और तो इस थीम सीरीज में एक ऐसे थीम भी है जिसे अप्लाई करके आप अपने मोबाइल को पूरे हैकिंग ओएस में कन्वर्ट कर सकते हो। सो प्लीज गाइस, आप इस वीडियो सीरीज को लास्ट तक देखना है एंड मैं आप सबसे प्रॉमिस करता हूँ आप इस वीडियो सीरीज को अगर लास्ट तक देखोगे तो आपको डेफिनेटली कोई भी रिग्रेट फील नहीं होगा। सो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। So without any more wasting time, let's roll the intro. Okay, तो सबसे पहले तो गाइस इस वीडियो पे लाइक टारगेट रखते हैं वन थाउजेंड लाइक्स का, तो फटाफट से आप इस वीडियो को एक लाइक कर दो। एंड अगर आप चाहते हो MIUI के नंबर वन बेस्ट थीम के वीडियो सीरीज एंड MIUI के all in one customization and modification related exclusive video series सबसे पहले एंजॉय करना, तो आप मेरे चैनल को डेफिनेटली फ्री में Subscribe कर सकते हो। तो चलो फिर स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। Then guys हमारे लिस्ट पे मैंने जो आप सबके लिए फर्स्ट थीम को इंक्लूड ऐड किया है, सिंपली उस थीम का नाम है codex ui. एंड गाइस और एक छोटी सी इंफॉर्मेशन गाइस, इस थीम के जो डिजाइनर एंड क्रिएटर है वो मैं ही हूँ एंड मैंने बहुत दिन बाद थीम डेवलप किया है, तो आप इस थीम को सपोर्ट जरूर से करना एंड फीडबैक जरूर से देना इस थीम में कौन कौन सी इंप्रूवमेंट और होना चाहिए था और आगे चल के आप इस थीम में और कौन कौन से फीचर्स देखना चाहते हो कमेंट में मुझे जरूर बताना, ताकि मैं आप सबके रिक्वेस्ट के हिसाब से थीम में सारे फीचर्स इंक्लूड कर पाऊँ। नाउ सबसे पहले जैसे ही आप इस थीम को अप्लाई करोगे देन देखोगे इसके होम स्क्रीन के लुक को, तो होम स्क्रीन के लुक मैंने यहाँ पर पूरे codex ui के यहाँ पर होम स्क्रीन लुक प्रोवाइड किया है। चाहे हम लोग बात करें यहाँ पर वॉलपेपर की या हम लोग बात करें क्लॉक विजिट की, आपको यहाँ पर पूरे codex ui के होम स्क्रीन सेटअप देखने को मिल जाएगा, जो आप सबको डेफिनेटली काफी ज्यादा पसंद आने वाला है। और तो इस थीम में मैंने जो आप सबके लिए आइकन पैक प्रोवाइड किया है ये भी काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग और कलरफुल है, जो इस बैकग्राउंड के साथ तो बहुत ही ज्यादा परफेक्ट लगता है। नाउ अभी हम लोग देख लेते हैं इस थीम के नोटिफिकेशन पैनल या कंट्रोल सेंटर को। तो सबसे पहले जैसे ही हम लोग देखें इस थीम के कंट्रोल सेंटर को, तो आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर जो आपको कंट्रोल सेंटर देखने को मिल जाएगा, मैंने यहाँ पर red and white and dark colour के कॉम्बिनेशन के साथ यहाँ पर कंट्रोल सेंटर को क्रिएट कर दिया है, जो मेरा ऑल टाइम फेवरेट कलर है। नाउ अभी हम लोग सीधे चलते इस थीम के मेन एंड एक्सक्लूसिव कस्टमाइजेशन की तरफ, जो कि आपको देखने को मिल जाएगा लॉक स्क्रीन पर। तो जैसे ही आप यहाँ पर लॉक स्क्रीन पे एंटर करोगे तो लॉक स्क्रीन के जो लुक है आपको यहाँ पर पूरे codex ui के लॉक स्क्रीन के लुक देखने को मिल जाएगा। एंड इस थीम के जो एक्सक्लूसिव फीचर्स है वो की है इसका फिंगरप्रिंट एनिमेशन। तो सबसे पहले जैसे ही आप यहाँ पर लॉक स्क्रीन पे फिंगरप्रिंट एनिमेशन को देखोगे तो फर्स्ट टाइम देखते ही आपके फिंगरप्रिंट एनिमेशन से जैसे आपको प्यार सा हो जाएगा, क्योंकि इसके जो कलर है मैंने पिंक वाइज रखा है और जिसके एनिमेशन है वो आपको ब्रीदिंग इफेक्ट के साथ आपको यहाँ पर पूरे इलेक्ट्रीफाइंग आपको यहाँ पर फिंगरप्रिंट एनिमेशन देखने को मिल जाएगा, जो मेरे हिसाब से one of the best and exclusive fingerprint animation है। ऑल्दो जैसे ही आप अपने फोन को चार्ज पे लगाओगे अंदर देखोगे इसके चार्जिंग एनिमेशन को तो इस थीम के जो आपको चार्जिंग एनिमेशन देखने को मिल जाएगा, वो यहाँ पर सुपर इलेक्ट्रीफाइंग इफ़ेक्ट के साथ आपको यहाँ पर चार्जिंग एनिमेशन मैंने प्रोवाइड कर दिया है, जो fully AOD based charging animation है। नाउ अभी हम लोग बात कर लेते हैं हमारे लिस्ट के नेक्स्ट थीम के बारे में। सो इस थीम का नाम है edge ui ऑल्दो इस थीम के भी जो डिजाइनर एंड क्रिएटर है वो मैं ही हूँ, तो आप इस थीम को सपोर्ट जरूर से करना। तो सबसे पहले जैसे ही आप इस थीम का अप्लाई करोगे देन देखोगे इसके होम स्क्रीन के लुक को, तो होम स्क्रीन के लुक मैंने यहाँ पर पूरे एज लाइटिंग यूआई बेस्ड आपको यहाँ पर होम स्क्रीन के लुक मैंने क्रिएट कर दिया है। एंड अगर आप देखोगे इसके आइकन पैक को, तो इसके जो आपको आइकन पैक देखने को मिल जाएगा, मैंने यहाँ पर पूरे एक्सओएस के ऑफिशियल आइकन पैक को यहाँ पर मैंने प्रोवाइड कर दिया है। सो ये भी काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग और कलरफुल है। नाउ अभी हम लोग सीधे चलते इस थीम के मेन एक्सक्लूसिव कस्टमाइजेशन की तरफ, जो कि आपको देखने को मिल जाएगा लॉक स्क्रीन पर। तो सबसे पहले जैसे ही आप यहाँ पर लॉक स्क्रीन को ओपन करोगे तो लॉक स्क्रीन के लुक आपको यहाँ पर पूरे एज लाइट यूआई वाला आपको यहाँ पर लॉक स्क्रीन के लुक देखने को मिल जाएगा। एंड अभी आप सब सोच रहे होंगे कि इसमें नया क्या है, है ना। तो जैसे ही आप यहाँ पर लॉक स्क्रीन पे राइट टू लेफ्ट स्वाइप करोगे तो आपको यहाँ पर कस्टमाइजेशन के मेनू ओपन हो जाएगा लॉक स्क्रीन के। यहाँ पर आप अपने इफेक्ट्स एंड कलर को पूरे तरीके से मैनेज एंड कस्टमाइज कर सकते हो। फर्स्ट हम लोग बात कर लेते हैं यहाँ पर इफेक्ट्स की। तो यहाँ पर मैंने दो इफेक्ट्स प्रोवाइड कर दिया है, एक है ब्रीदिंग इफेक्ट जो पूरे एओडी को सपोर्ट करता है और दूसरा है एज लाइटिंग इफेक्ट। और यहाँ पर जो मैंने कलर कॉम्बिनेशन प्रोवाइड किया है, यहाँ पर चार कलर कॉम्बिनेशन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। एक है ब्लू, दूसरा है ऑरेंज, तीसरा है ग्रीन और चार है पर्पल। आपको जो कलर एंड इफेक्ट पसंद आता है उसे आप अपने लॉक स्क्रीन पे सेट कर सकते हो। मैं अगर मेरे पर्सनल ओपिनियन की बात करूँ तो मुझे ज्यादातर ब्रीदिंग इफेक्ट पसंद आता है क्योंकि इसमें आपको एओडी के सपोर्ट मिल जाता है। नाउ जैसे ही आप अपने फोन को चार्ज पे लगाओगे एंड then देखोगे इसके चार्जिंग एनिमेशन को, तो इसके जो चार्जिंग एनिमेशन है मैंने इसको कस्टमाइज करके 200 वाट के आपको यहाँ पर चार्जिंग एनिमेशन प्रोवाइड कर दिया है, जो आप सबको काफी ज्यादा सरप्राइज करने वाला है। एंड जो इसके चार्जिंग एनिमेशन के इफेक्ट है वो भी बहुत ही ज्यादा लाजवाब है। सो अगर आपको एक सुपर परफॉर्मेंस वाला कस्टमाइज्ड एज लाइटिंग इफेक्ट के थीम चाहिए तो आप इस थीम को मस्ट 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 चेकआउट करना। नाउ अभी हम लोग बात कर लेते हैं हमारे लिस्ट के नेक्स्ट एंड थर्ड नंबर के थीम के बारे में। सो इस थीम का नाम है ग्रीन कोड रेडर। तो जैसे कि मैंने आप सबसे प्रॉमिस किया था कि मैं आप सबको एक ऐसे थीम बताऊंगा जो कि पूरे हैकिंग ओएस के ऊपर बेस्ड होगा, तो ये थीम खास आप सबके लिए है। तो सबसे पहले जैसे ही आप इस थीम को अप्लाई करोगे ना देखोगे इसके होम स्क्रीन के लुक को, तो होम स्क्रीन के लुक आपको यहाँ पर पूरे हैकिंग ओएस के आइकन पैक से लेकर यहाँ पर जो वॉलपेपर एंड क्लॉक विजिट है पूरे आपको यहाँ पर हैकिंग ओएस के होम स्क्रीन यूआई देखने को मिल जाएगा, जो मुझे एटलीस्ट बहुत ही ज्यादा पसंद आया। नाउ अभी हम लोग देख लेते हैं इस थीम के नोटिफिकेशन पैनल या कंट्रोल सेंटर को। तो आप यहाँ पर देख सकते हो इसके जो आपको कंट्रोल सेंटर की यूआई देखने को मिल जाएगा वो यहाँ पर dull grey and green colour के कॉम्बिनेशन के साथ यहाँ पर कंट्रोल सेंटर को क्रिएट किया गया है। एंड नेक्स्ट अभी हम लोग सीधे चलते हैं इस थीम के लॉक स्क्रीन की तरफ। तो सबसे पहले जैसे ही आप यहाँ पर लॉक स्क्रीन को ओपन करोगे तो लॉक स्क्रीन के जो यूआई है वो पूरे एनिमेटेड हैकिंग ओएस की यहाँ पर यूआई देखने को मिल जाएगा। और इस लॉक स्क्रीन के खास फीचर है आप इसे फुल्ली कस्टमाइज कर सकते हो। सो इसको कस्टमाइज करने के लिए आपको यहाँ पर टॉप टू डाउन स्वाइप करना होगा। करने से आपको यहाँ पर लॉक स्क्रीन कस्टमाइजेशन के एक्सेस देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ पर से डायल को कस्टमाइज कर सकते हो, कोड को ऑन ऑफ कर सकते हो, यहाँ पर कैमरा को ऑन ऑफ कर सकते हो, लाइन को ऑन ऑफ कर सकते हो एंड मूव को भी ऑन ऑफ कर सकते हो। सो आप इस थीम को अप्लाई करके आप अपने फ्रेंड को काफी ज्यादा शॉक एंड सरप्राइज कर सकते हो और आपके फ्रेंड आपसे जरूर पूछेगा कि भाई तूने काली लिनक्स कैसे इंस्टॉल किया है या हैकिंग ओएस कैसे तूने इंस्टॉल किया है। सो बस गाइस इस वीडियो सीरीज पे इतना ही था एंड आई होप कि आपको ये थीम सीरीज पसंद आया है। एंड नीचे कमेंट सेक्शन में आप कमेंट जरूर से करना कि आपको ये टॉप थ्री थीमों में से कौन से थीम बेस्ट लगा एंड कौन से थीम को आप सबसे पहले अप्लाई करने वाले हो। ऑल्दो आप नेक्स्ट वीडियो सीरीज में कौन से कस्टमाइजेशन वाला या कौन से फीचर वाला थीम देखना चाहते हो कमेंट में मुझे जरूर से बता देना, ताकि मैं उस थीम को डेवलप कर सकूं एंड आप सबके लिए नेक्स्ट वीडियो में उसे इंक्लूड कर पाऊँ। सो इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।